देखिए दोस्तों, चंद्र मिशन टू पर हम कंप्लीट वीडियो बना चुके हैं जो कि मिल जाएगी आपको प्लेलिस्ट में, लेकिन अभी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं चंद्र मिशन वन से। तो यहां से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में वो भी कवर करेंगे, और इस टॉपिक से यानी कि चंद्र मिशन वन से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो कि भविष्य में आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन सभी को इस वीडियो में कवर करेंगे फुल डिटेल के साथ। तो भाई स्वागत है आप सभी का GK mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहला क्वेश्चन है, Chandrayaan 1 को कब लॉन्च किया गया? एग्जाम में पूछ चुके हैं, आपको तीन सेकंड मिलते हैं। अगर आपने चुना ऑप्शन ए 22 अक्टूबर 2008 तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। देखिए Chandrayaan 1 को लॉन्च किया गया 22 अक्टूबर 2008 को, और देखिए इसे लॉन्च किया गया श्रीहरिकोटा के सार रेंज से जो कि आंध्र प्रदेश में आता है। अब देखिए Chandrayaan 1 को जब लॉन्च किया गया उस समय प्रमुख व्यक्ति कौन थे? एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई भी मिशन लॉन्च होता है तो पूछ लेते हैं उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे, प्रधानमंत्री कौन थे, रक्षा मंत्री कौन थे। तो भाई इंपॉर्टेंट इसे आप देख लीजिए। जब Chandrayaan 1 लॉन्च किया गया उस समय इसरो के अध्यक्ष थे जी माधवन नायर, 2003 से 2009 तक ये अध्यक्ष रहे। रक्षा मंत्री थे ए के एंटोनी, 2006 से 2014 तक रहे। और प्रधानमंत्री जी थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, 2004 से 2014 तक रहे। और राष्ट्रपति जी थे उस समय श्रीमती प्रतिभा पाटिल, 2007 से 2012 तक। और देखिए आजकल एग्जाम का पैटर्न ना उलट पुलट सा हो रहा है, कहीं से कुछ भी पूछ रहे हैं, तो हम भी कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेंगे ना भाई सभी को कवर करेंगे। नेक्स्ट, Chandrayaan 1 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। Option B P S L V C eleven से। Chandrayaan 1 को लॉन्च किया गया P S L V C eleven से। अब पी एस एल वी की फुल फॉर्म क्या होगी? पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान। और अगर अब हम बात करें मंगलयान की, जिसे 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया, उसे किस व्हीकल से लॉन्च किया गया? P S L V C twenty five से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, एग्जाम में पूछ सकते हैं। मंगलयान को 5 नवंबर 2013 को P S L V C twenty five से लॉन्च किया गया। किस लिए लॉन्च किया गया? मंगल ग्रह की परिक्रमा करने हेतु। और देखिए उसके बाद है Chandrayaan 2 को 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया, आप सब जानते ही हैं। कौन से व्हीकल से लॉन्च किया गया? G S L V M K three से। इंपॉर्टेंट है भाई, G S L V M K three से लॉन्च किया गया। और देखिए उसके बाद है गगनयान मिशन, जिसे 2022 में लॉन्च किया जाएगा। किससे? G S L V M K three से लॉन्च किया जाएगा। अभी तक की जानकारी के लिए भाई, आगे जब ये लॉन्च होगा तो हो सकता है चेंजमेंट हो जाए, लेकिन अभी के लिए प्लान यही है कि इसे G S L V M K three से लॉन्च किया जाएगा। और देखिए जी एस एल वी ये इसरो का बाहुबली रॉकेट है, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? Geosynchronous satellite launch vehicle. Next question, very important question, Chandrayaan 1 mission को कब समाप्त किया गया?
ऑप्शन डी 29 अगस्त 2009 को। देखिए Chandrayaan 1 मिशन को 29 अगस्त 2009 को समाप्त किया गया। देखिए वैसे तो इस मिशन की कार्य अवधि थी दो वर्ष, लेकिन 29 अगस्त 2009 को ही Chandrayaan 1 मिशन को समाप्त कर दिया गया। अब बंद क्यों किया गया? तो देखिए जब Chandrayaan 1 मिशन लॉन्च किया गया था तो उसमें जो ऑर्बिट कक्षा में भेजा गया था, चंद्रमा की कक्षा में जो ऑर्बिट घूम रहा था, उसने डेटा देना बंद कर दिया था। कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई होगी, तो फिर 29 अगस्त 2009 को Chandrayaan 1 मिशन को समाप्त कर दिया गया। अब देखिए लॉन्च किया गया 22 अक्टूबर 2008 को, चंद्रमा की कक्षा में पहुंचा 8 नवंबर 2008 को। इंपैक्ट जो कि शोध यान था जिसे चंद्रमा की सतह पर लैंड होना था, ऑर्बिट से अलग होकर 18 नवंबर 2008 को चंद्रमा की सतह से टकरा गया। उसे चंद्रमा की सतह पर पीसफुली लैंड होना था, लेकिन वो चंद्रमा की सतह से टकरा गया। लेकिन टकराने से पहले ही वो अपना सारा काम कर चुका था। Chandrayaan 1 में 11 विशेष उपकरण लगे थे जो कि टकराने से पहले एक्टिव थे। उन्होंने जो काम करना था वो काम वो कर चुके थे। और देखिए 29 अगस्त 2009 को Chandrayaan 1 मिशन को समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, लेकिन मुझे नहीं लगता आप इसका सही जवाब दे पाओगे। अगर सही जवाब पता है ना तो कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए फटाफट। Chandrayaan 1 चंद्रमा के जिस हिस्से से टकराया उसे क्या नाम दिया गया? तो भाई उसे नाम दिया गया ऑप्शन बी, जवाहर पॉइंट। क्या नाम दिया गया? जवाहर पॉइंट। देखिए Chandrayaan 1 के भी दो पार्ट थे, एक तो था ऑर्बिटर जो कि चंद्रमा की कक्षा में घूम रहा था, दूसरा था इंपैक्टर जो कि शोध यान था जिसे चंद्रमा की सतह पर लैंड होना था और वहां पर शोध करना था, सर्च करना था, लेकिन वो पीसफुली लैंड नहीं हो पाया, क्रैश हो गया था। और जहां पर क्रैश हुआ उसे नाम दिया गया जवाहर पॉइंट। और देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, जरूर नोट डाउन कर लीजिए। Chandrayaan 1 मिशन की लागत थी 386 करोड़। Chandrayaan 1 का वजन था 1380 किलोग्राम। Chandrayaan 1 की कार्य अवधि थी दो वर्ष, लेकिन 29 अगस्त 2009 को Chandrayaan 1 मिशन को समाप्त कर दिया गया था। और भाई अगर आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। दिल में कोई भी बात हो तो कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए। और देखिए 25 सितंबर 2009 को इसरो ने घोषणा की कि Chandrayaan 1 ने चांद पर पानी के सबूत खोजे हैं। इसरो ने घोषणा कर दी, कब? 25 सितंबर 2009 को, कि भाई हमने जो Chandrayaan 1 लॉन्च किया गया था वो अपने मकसद में कामयाब हो गया है और उसने चांद पर पानी के सबूत खोज लिए हैं। लेकिन ये सब होने के बाद भी Chandrayaan 1 चंद्रमा की कक्षा में चक्कर लगा रहा है, यानी कि अपना जो ऑर्बिट है वो अब भी चक्कर लगा रहा है। और ये बात 10 मार्च 2017 को नासा ने बताई। नासा ने जानकारी दी कि भारत का Chandrayaan 1 अब भी चंद्रमा की कक्षा में चक्कर लगा रहा है मस्ती से।
भाई current affair 2020 all topic trending GK trending science जो कि ntpc में पूछी जा रही है, और Current affairs 2019 के भी हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर कर लिया है। इन सभी का pdf आपको मिल रहा है मात्र 27 रुपए में। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया।